आप सभी को मेरा सुप्रभात। मेरा नाम Archana khare है, मैं आपकी हिंदी शिक्षिका हूँ। आज मैं आपको हिंदी व्याकरण का पाठ पाँच, शब्द-निर्माण, उपसर्ग, प्रत्यय और समास इसके बारे में बताएंगे। तो देखिए, सबसे पहले उपसर्ग क्या है। जो शब्दांश मूल शब्द के आगे लगकर उनका अर्थ भिन्न कर देते हैं या उनका अर्थ बदल देते हैं या नए शब्द का निर्माण कर देते हैं, उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। ठीक है, मूल शब्द के आगे लगकर जो नए शब्द का निर्माण होता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग के चार भेद हैं, संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग और उपसर्ग की तरह प्रयोग होने वाले संस्कृत अव्यय। अब देखिए संस्कृत के उपसर्ग, ठीक है, आ, बड़ा आ, अति, जैसे आ से नहीं, ठीक है, आ का मतलब होता है अभाव। तो इसका उदाहरण जैसे सत्य है, सत्य के आगे हमने आ लगा दिया तो क्या बन गया, असत्य। तो ये हमारा अर्थ भिन्न हो गया ना, अलग हो गया। सत्य माने सच बोलना, असत्य माने झूठ, तो उसका अर्थ क्या हो जाएगा, भिन्न हो जाता है। तो ऐस इसे कहते हैं हम उपसर्ग। तो जैसे बड़ा आ, ठीक है, आगमन, उसमें गमन में बड़ा आ लगा दिया तो आगमन बन गया। अति रिक्त में अति लगा दिया तो अतिरिक्त बन गया। तो मूल शब्द के पहले लगकर जो नए शब्द का निर्माण करते हैं या शब्द के अर्थ में भिन्नता लाते हैं उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। इसी तरीके से देखिए अन, अनादर, अनु, अनुशासन, अभि, अभिवादन, अव, गुण में अव लगा दिया तो अवगुण हो गया। दु या दुर, तो आचार में दुर लगा दिया तो दुराचार बन गया। निर, जन में निर लगा दिया तो निर्जन बन गया। उन्नति, उपस्थिति, पराक्रम, परिक्रमा, प्रवेश, प्रत्येक, सुशील, विदेश, स्वदेश। तो स्व, वि, सु, प्रति, प्र, परि, परा, उप, उत, निर, दुर, अव, अभि, अनु, अन, ये सब क्या हैं, प्रत्यय, उपसर्ग हैं, सॉरी, क्या है ये सब, उपसर्ग हैं। तो इनको जोड़कर नए शब्द का निर्माण हम मूल शब्द में लगाकर करते हैं। अब इसके बाद देखिए दूसरा है हिंदी के उपसर्ग। आ, आ में जैसे आ का मतलब तो मैंने बताया था अभाव, जैसे आ थाह, अथाह, अ ज्ञान, अज्ञान, अधनजान, अजान। ठीक है, तो इसी तरीके से अन से देखिए आपके उदाहरण दिए हुए हैं, अनपढ़, अनजान, अनाथ। अध, अध का मतलब होता है आधा, अधखिला, अधमरा, अधपका। कु का मतलब होता है बुरा, कुपुत्र, कुपात्र, कुमार्ग। सु का मतलब होता है अच्छा, सुपुत्र, सुराज, सुजग, नि रहित, निडर, निहत्ता, निकम्मा, बिन, बिना, बिन ब्याहा, बिन देखा, बिन समझा, भर, भरा हुआ, भरपेट, भरपूर, भर भरसक, ठीक है। अब इसके बाद देखिए अरबी फारसी के उपसर्ग कुछ दिए हुए हैं, चार तरीके के उपसर्ग बताए ना आपके उसमें। तो अरबी फारसी में जैसे कम, कम समझ, हर माने प्रति, हर एक, बे माने बिना, बेसुध, ना माने नहीं, ना समझ, सर श्रेष्ठ सरपंच, बद बुरा बदनाम, ठीक है। तो इनके जो उदाहरण हैं वो आप याद करिएगा। इसके बाद देखिए दर, दर का मतलब होता है में, दरअसल, खुश, अच्छा, खुशबू, हम साथ, हम आ, हम वतन, गैर नहीं, गैर ज़रूरी, ठीक है, गैर हाजिरी। तो इसी तरीके से आपके उपसर्ग की तरह कुछ संस्कृत के अव्यय हैं, उनके देख लीजिए। आ से अचेत अभाव, अधः नीचे अधोपतन, चिर बहुत देर, चिरकाल चिरंजीव, आविर प्रकट, आविर्भाव आविष्कार, अन निषेध, अनर्थ अनादि, स सहित सरस सफल, सत अच्छा सत्कर्म सत्कार, कु बुरा कुकर्म कुमार्ग, बहिर् बाहर, बहिर्मुख बहिर्गमन, तिरस बुरा, तिरस्कार तिरोभाव, सह साथ सहगान सहगामी, साक्षात सामने, साक्षात्कार साक्षात्कारी, अंतर अंदर, अंतरात्मा अंतर्मन, अलम पर्याप्त, अलंकार या अलंकृत। तो जो शब्द मूल शब्द के आगे लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं या शब्द के अर्थ में भिन्नता लाते हैं उसे हम बोलते हैं उपसर्ग। अब देखिए इसी का उल्टा है प्रत्यय। वे शब्दांश जो मूल शब्द के पीछे लगकर, वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में या पीछे लगकर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? प्रत्यय। जो शब्द या शब्दांश शब्द के अंत में जुड़कर उनके अर्थ को बदल देते हैं अथवा उसमें विशेषता उत्पन्न कर देते हैं उसे हम बोलते हैं प्रत्यय। प्रत्यय के भेद, प्रत्यय आपके दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय जो प्रत्यय क्रिया की धातु पर जुड़ते हैं उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। जो प्रत्यय क्रिया की धातु पर जुड़ते हैं जैसे पढ़, लड़, सुन, ये सब क्या है? क्रिया है ना। तो इसके धातु पर जो हम किसी शब्द को जोड़ते हैं, प्रत्यय लगाते हैं, तो वो होता है कृत प्रत्यय या कृदंत प्रत्यय, ठीक है। जैसे घूम धन अक्कड़ घुमक्कड़, लड़ धन आकू लड़ाकू, सुन धन बाई सुनवाई, पढ़ धन आकू पढ़ाकू, कट धन वाई कटवाई, कर धन नी करनी, भूल धन अक्कड़ भुलक्कड़, लिख धन आवट लिखावट, लड़ धन आई लड़ाई, बच धन आओ बचाओ, ठीक है? कट धन आओ कटाओ, घबरा धन आहट घबराहट, चिल्ला धन आहट चिल्लाहट, हंस धन ई हँसी, पढ़ धन ता पढ़ता, थक धन आवट थकावट, पढ़ धन आई पढ़ाई, भर धन नी भरनी, बोल धन ई बोली, चल धन ता चलता। यानी हमारी जो क्रिया है वो क्या है? घूम, लड़, सुन, पढ़, कट, कर, भूल, लिख, लड़, बच, कट, घबरा, चिल्ला, हंस, पढ़, थक, पढ़, भर, बोल, चल। ये जो है हमारी क्या है? क्रिया है। इसके साथ हमने प्रत्यय जोड़ा है, इसलिए कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? कृत प्रत्यय या कृदंत प्रत्यय। अब देखिए तद्धित प्रत्यय। तद्धित प्रत्यय क्या है? जो प्रत्यय क्रिया के अतिरिक्त, जो प्रत्यय क्रिया के अतिरिक्त अन्य शब्द जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के अंत में जुड़ते हैं उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। क्रिया को छोड़कर अगर अन्य किसी शब्द के साथ प्रत्यय जोड़ा जाता है तो वो तद्धित प्रत्यय कहलाता है। जैसे एरा, आई, आना, आर, आस, इन, इक, इया, ई, ईला, ऊ। तो ये क्या है? ये शब्द हैं, है ना? ये क्रिया नहीं है, ये शब्द है, सर्वनाम वाले, संज्ञा वाले या विशेषण वाले शब्द हैं। तो इनके शब्द के साथ जब हम प्रत्यय जोड़ते हैं तो उसको क्या बोल देंगे? जैसे देखिए तद्धित प्रत्यय एरा, ठीक है, मामा में एरा जोड़ देंगे तो ममेरा बन जाएगा। ऊँचा में आई जोड़ देंगे तो ऊंचाई बन जाएगा। रोज में आना जोड़ देंगे तो रोजाना हो जाएगा। सोना में आर जोड़ देंगे तो सोनार बन जाएगा। मीठा में आस जोड़ देंगे तो मिठास बन जाएगा। सुनार में इन लगा देंगे तो सुनारिन बन जाएगा। धर्म में इक लगा देंगे तो धार्मिक बन जाएगा। बंदर में ईया लगा देंगे तो बंदरिया बन जाएगा। गरम में ई लगा देंगे तो गर्मी बन जाएगी। रंग में ईला जोड़ देंगे तो रंगीला बन जाएगा। कमा में ऊ लगा देंगे तो कमाऊ बन जाएगा। तो प्रत्यय आपको पता है ना पीछे लगते हैं, तो जब हम पीछे मूल शब्द के पीछे प्रत्यय को जोड़ते हैं तो वो प्रत्यय क्या कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय। तद्धित प्रत्यय वो कहलाते हैं जो क्रिया के अतिरिक्त अन्य शब्दों के पीछे प्रत्यय जोड़कर शब्द का निर्माण करते हैं, शब्द की रचना करते हैं, उसे हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं। और कृदंत प्रत्यय में क्रिया के पीछे मूल शब्द लगते हैं, क्रिया के पीछे प्रत्यय लगते हैं, ठीक है, तो वो कृदंत या कृत प्रत्यय कहलाता है। इसके बाद देखिए कार साहित्यकार, गर जादूगर, ता कायरता, दान कलमदान, पन अपनापन, त्वा ममत्व या ता अपन ममता, वाला दूध वाला, हारा लकड़ी लकड़हारा, ठीक है। तो ये है आपके उपसर्ग और प्रत्यय। अब देखिए समास। समास किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक पदों को मिलाकर सार्थक शब्द बनाने की क्रिया को समास कहते हैं। दो या दो से अधिक पदों के मेल से सार्थक शब्द जो बनता है उसे हम समास कहते हैं, ठीक है। ये यौगिक शब्द भी के अंतर्गत भी आता है। तो देखिए समास का पहला पद जो होता है उसको हम पूर्व पद कहते हैं और दूसरा पद को बोलते हैं उत्तर पद, ठीक है। जैसे उदाहरण में राजमहल, तो राज एक शब्द हो गया, महल दूसरा शब्द हो गया, तो राज पूर्व पद कहलाएगा और महल उत्तर पद कहलाएगा। तो दो पद के जोड़कर जो शब्द बनता है उसे हम समास बोलते हैं, ठीक है, समास कहते हैं। जैसे समस्त पदों को जोड़कर अलग करने की प्रक्रिया को हम समास विग्रह कहते हैं। जैसे हमारा समास शब्द है, जैसे हमने लिखा नवरत्न, एक ये समास पद है, ठीक है, समस्त पद या समास पद है। जब हम इसको अलग करेंगे, विग्रह का मतलब होता है अलग करना। जब हम इसको अलग करते हैं तो क्या बन जाता है? नौ रत्नों का समूह या पाप पुण्य है, तो अभी हमारे ये सामासिक पद बना है। जब हम इसको विग्रह करेंगे तो पाप और पुण्य अलग करना समास विग्रह कहलाता है। अब देखिए समास के भेद। समास के छह भेद हैं। सबसे पहला है तत्पुरुष समास, दूसरा है द्वंद्व समास, तीसरा है द्विगु समास, चौथा है कर्मधारय समास, पांचवा बहुव्रीहि समास, छठवां अव्ययी भाव समास। तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास की सबसे अच्छी पहचान है कि इसमें कारक चिन्हों का लोप हो जाता है। जब हम समस्त पद में जोड़ते हैं तो कारक चिन्हों का लोप हो जाता है, और जब हम समास विग्रह करते हैं इसी का, तो उसमें समास विग्रह करने में इसका कारक चिन्हों को लगाते हैं, ठीक है। कर्म तत्पुरुष समास में तत्पुरुष का अर्थ होता है, तत्पुरुष शब्द का अर्थ है उसका आदमी। इस समास में पहला पद प्रधान ना होकर दूसरा पद प्रधान होता है, ठीक है। इस समास में कारक चिन्हों का लोप होता है। जैसे <clears throat> शरणागत, ठीक है, शरणागत कर्म तत्पुरुष, कर्म की कारक क्या है? को, कर्म को, तो शरणागत शरण को आया हुआ। जब हमने इसका विग्रह किया तो इसमें कारक चिन्हों का प्रयोग किया, शरण को आया हुआ। और जब हम इसको समस्त पद में बनाते हैं या समासिक पद में बनाते हैं तो हम इसका लोप कर देते हैं, शरणागत, ठीक है। स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त, मगर जब सामासिक पद में लिखेंगे तो स्वर्ग प्राप्त लिखेंगे, को को अलग कर देते हैं। इसी तरीके से दूसरा है करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष की विभक्ति है से या के द्वारा, जैसे तुलसीकृत, ठीक ठीक है। तो इसका क्या बनाएंगे? तुलसी द्वारा कृत, के द्वारा, ठीक है, तुलसी द्वारा कृत, या से प्रेमातुर, प्रेम से आतुर, तो से के द्वारा दोनों आपके कारक चिन्ह आ गए ना इसमें। मगर जब हम इसको समस्त पद में बनाएँगे, सामासिक पद में बनाएँगे, तो हम से या द्वारा जो लिखा हुआ है उसको अलग कर देंगे, सीधे क्या लिख देंगे, तुलसीकृत, ठीक है, प्रेमातुर। इसके बाद देखिए संप्रदान तत्पुरुष। संप्रदान तत्पुरुष की विभक्ति है के लिए, यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला। जब हमने समस्त समास विग्रह किया तो हमने इसमें क्या किया, यज्ञ के लिए शाला, पाठशाला, पाठ के लिए शाला। मगर जब हम इसको सामासिक पद में लिखेंगे तो हम इसकी जो विभक्ति चिन्ह है इसको गायब कर देते हैं, लोप कर देते हैं, अलग कर देते हैं। तो क्या अगर, अगर हम सामासिक पद में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, यज्ञशाला, है ना, के लिए अलग कर देते हैं। इसी तरीके से अपादान तत्पुरुष की जो विभक्ति चिन्ह है वो है से, मतलब अलग करने से। जैसे आकाशवाणी, आकाश से वाणी, रोग मुक्त, रोग से मुक्त, ठीक है, भयभीत, भय से भीत। तो इसको जब हम अल, अलग करने की प्रक्रिया का अर्थ बता रहे हैं तो जब हम इसको सामास, सामासिक पद में बनाते हैं तो हम से अलग कर देंगे, भयभीत लिखेंगे, और जब इसको विग्रह करके लिखेंगे तो भय से भीत। फिर इसके बाद देखिए संबंध तत्पुरुष। संबंध तत्पुरुष काकी के का है चिन्ह इसका, तो जैसे राजकुमार, राजा का कुमार, का विभक्ति आई ना, मगर जब हम इसको सामासिक पद में लिखेंगे तो राजकुमार लिख देंगे, का का लोप कर देते, का को अलग कर देते हैं। लक्ष्मी पति, लक्ष्मी का पति, इसी तरीके से जब हम इसको लोप कर देंगे, का को लोप कर देंगे तो लक्ष्मी पति हो जाएगा, और जब विग्रह करेंगे तो का का प्रयोग कर देते हैं। इसी तरीके से देखिए चार नंबर अधिकरण तत्पुरुष, इसकी विभक्ति है में या पर। वनवास, वन में वास, आप बीती, अपने पर बीती, ठीक है, दोनों विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया ना हमने। मगर जब हम इसको सामासिक पद में लिखेंगे तो में और पर अलग कर देंगे तो क्या शब्द बन जाएगा, वनवास, आप बीती, ठीक है। तो इसमें जो तत्पुरुष समास है इसमें कारक चिन्ह चिन्हों का जब हम समस्त पद में वो समास विग्रह करते हैं तो इसमें विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करते हैं, और जब सामासिक पद में उसको लिखते हैं तो विभक्ति चिन्ह को लोप कर देते हैं। तो तत्पुरुष समास में कारक चिन्हों के द्वारा इसको हम पहचानते हैं। द्वंद्व समास देखिए, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, द्वंद्व समास कहलाता है। जिस समास में दोनों पद प्रधान हो द्वंद्व समास कहलाता है। इसके योजक चिन्ह, बीच में आड़ी लकीर जो है ना वो योजक चिन्ह कहलाती है। इसकी पहचान क्या है, योजक चिन्ह। और जब हम इसको समास पद में मतलब समास विग्रह करेंगे तो योजक चिन्ह की जगह पे और का प्रयोग कर देते हैं। जैसे भाई बहन, तो जब हम समास विग्रह करेंगे तो भाई और बहन, और जब इसको हम सामासिक पद में लिखेंगे तो और की जगह पे लाइन खींच देते हैं, भाई बहन। दुख सुख, माता पिता, इसको विलोम चिन्ह विलोम शब्द के द्वारा भी इसको हम समझते हैं, पहचानते हैं। तो ये है हमारा द्वंद्व समास। इसके बाद देखिए द्विगु समास। द्विगु समास जहाँ पहला पद संख्यावाचक हो, वहाँ वह समास और समस्त पद समूहवाचक में बने, समूह में बने तो उसको हम क्या बोलते हैं? द्विगु समास। इसकी सबसे अच्छी पहचान है कि इसका पहला पद संख्या होता है। जैसे त्रिलोकी, तीन तीन संख्या है, तीन लोकों का समूह, और इसमें समूह लिखते हैं, ठीक है। त्रिवेणी, तीन वेणियों का समूह, तिरंगा, तीन रंगों का समूह, तीन संख्या है सब, ठीक है, और पीछे समूह है। पंचवटी, पाँच वृक्षों का समूह, चौराहा, चार रास्तों का समूह, चवन्नी, चार आनों का समूह। पाँच, चार, तीन, ये क्या है? ये सभी चीज़ें संख्या है, इसलिए ये कौन सा समास होगा? द्विगु समास। इसके बाद देखिए कर्मधारय समास। जिस समास का पहला पद विशेषण और दूसरा पद संख्या हो, संज्ञा होता है, उसे कर्मधारय समास कहते हैं। इसमें उपमेय में उपमान भी होता है, ठीक है, जिसकी तुलना की जाती है, विशेषण और दूसरा पद संज्ञा हो। जैसे नील कमल, नील क्या है? विशेषण है, संज्ञा की विशेषता बता रहे हैं ना। विशेषण क्या कराता है? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? विशेषण। तो नील कमल, ठीक है, कमल है संज्ञा, और कैसा कमल है? नीला, तो नीला उसकी क्या हो जाएगी? विशेषता, इसलिए क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। चंद्रमुखी, चाँद जैसे मुख वाली, मुख क्या है? मुख को भी हम संज्ञा में ही रखेंगे, ठीक है, मगर किसके जैसा है? चाँद के जैसा, है ना। इसकी विशेषता क्या है कि चाँद के जैसा है। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, महाराज महान राजा, पुरुषोत्तम पुरुषों में उत्तम, महारानी महान है जो रानी। मतलब इसमें विशेषण, पहला पद विशेषण और दूसरा पद संज्ञा का होता है, उसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। बहुव्रीहि समास देखिए, जिस समास में कोई पद प्रधान ना हो, जिस समास में कोई पद प्रधान ना हो और वह अन्य अर्थ का बोध कराता हो, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। तीसरा पद प्रधान हो जिसमें, ठीक है, जैसे पीताम्बर, पीले हैं वस्त्र जिसके अर्थात राम। दशानन, दस है मुख जिसके अर्थात रावण। धर्मात्मा, धर्म में आत, धर्म में आत्मा है जिसकी अर्थात विशेष व्यक्ति। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव। देखिए आपको नीलकंठ दो जगह आपको समझ में आएगा, जैसे नीलकंठ आपका कर्मधारय में भी है, है ना, तो जब हम लिखेंगे नीला है कंठ, ठीक है, नीला है कंठ तो कर्मधारय आ जाएगा, कर्मधारय समास में हो जाएगा क्योंकि कंठ की विशेषता बता रहा है कि वो नीला है। मगर जब इसी को हम लिखेंगे नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, तो ये बहुव्रीहि समास बन जाएगा, ठीक है, तो ये अंतर है दोनों में।
अव्ययी भाव समास देखिए, जिस समास में पहला पद अव्यय है, समास करने पर वह समस्त पद अव्यय हो जाता है, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे रसोई घर, रसोई के लिए घर, भरपेट पेट भरकर, बाकायदा कायदे के अनुसार, निडर बिना डर के, यथासंभव जैसे संभव हो, मतलब जितनी हमारी शक्ति है उतना, ठीक है। प्रतिदिन हर दिन, बेशक बिना शक के, आजन्म जन्म भर, रातों रात रात ही रात। तो ये जो पद हैं ये क्या कहलाएंगे? अव्ययी भाव समास के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर। कर्मधारय में के पद विशेषण और उपमान तथा दूसरा पद संज्ञा या उपमेय होता है। इसमें शब्द का अर्थ प्रधान होता है। जैसे कमल नयन, कमल उपमेय है और नयन उपमान है, कमल जैसे नयन, तथा स्वर्ण कमल में स्वर्ण विशेषण है और कमल संज्ञा है। तो ये क्या हो जाएगा? कर्मधारय। मगर अगर हम इसी को लिखें बहुव्रीहि समास में, तो बहुव्रीहि समस्त पद किसी अन्य संज्ञादि का विशेषण होता है। इसके साथ ही शब्दार्थ गौण होता है, कोई भिन्नता ही प्रधान होता है। जैसे दशानन, दस है मुख जिसके अर्थात रावण, पीताम्बर पीले हैं अंबर या वस्त्र जिसके अर्थात राम या कृष्ण। तो सबसे अच्छा उदाहरण मैंने आपको कर्मधारय और बहुव्रीहि का समझने के लिए नीलकंठ का उदाहरण दिया है। जैसे नीलकंठ, नीला है कंठ, अगर हम लिखेंगे नीला है कंठ तो कर्मधारय समास हो जाएगा, क्योंकि कंठ की विशेषता बताई जा रही है कि वो नीला है। अगर इसी को हम लिख देंगे नीला है कंठ जिसका अर्थात, जब हम अर्थात जोड़ देते हैं तीसरा पद हो जाएगा विशेष शिव, तो ये हो जाएगा हमारा बहुव्रीहि समास। अब देखिए उपसर्ग शब्द के पहले जुड़कर शब्द के अर्थ को बदल देते हैं। उपसर्ग चार प्रकार के होते हैं, संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग तथा उपसर्ग की तरह प्रयोग होने वाले संस्कृत पद। प्रत्यय बिना किसी शब्द के अंत में लगकर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय से बने शब्द कृतंत कहलाते हैं, कृदंत कहलाते हैं। दो या दो से अधिक शब्दों के सार्थक मेल को समास कहते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर। कर्मधारय और बहुव्रीहि समास में अंतर। कर्मधारय दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को समास कहते हैं। आपका इतना ही है, मैंने अभी समझाया कर्मधारय और बहुव्रीहि समास दोनों में अंतर। तो इनको आप बहुत अच्छे से समझिएगा, जहां आपको समझ में नहीं आए तो आप पुनः मुझसे पूछने की कोशिश करिएगा। धन्यवाद।